अध्याय पाँच। Saint John बताते हैं कि जब जीसस जेरूसलम में थे तो बेथेस्डा नामक एक तालाब पर उनकी मुलाकात एक ऐसे व्यक्ति से हुई जो पिछले 38 साल से चलने फिरने में असमर्थ था। जीसस ने उससे कहा, उठ, अपनी खाट उठाकर चल फिर। उस व्यक्ति ने तुरंत वैसा ही किया और वो फिर से चलने फिरने लगा। कुछ समय के बाद वह जीसस को मंदिर में मिला और जीसस ने उससे कहा, देख, तू अब स्वस्थ हो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा ना हो कि इससे भी भारी विपत्ति तुझ पर आ पड़े। जब गुरु हमें बपतिस्मा या दीक्षा देते हैं, तब हमारी पूर्ण होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। वे हमारी सुरत को अंदर शब्द से जोड़ देते हैं और जब हम उसे आंखों के केंद्र पर स्थिर कर लेते हैं तथा उसे शब्द में लीन रखते हैं, तब हम पूर्णता की ओर बढ़ रहे होते हैं। अभी हम पूर्ण नहीं हैं, क्योंकि हमारी आत्मा मन के अधीन है। मन इंद्रियों का गुलाम है और इंद्रियों से प्रेरित होकर मन जो भी कर्म करता है, उसका परिणाम आत्मा को भी भुगतना पड़ता है। जब हम अपनी सुरत को शब्द में लीन रखते हैं, तो हमारे सभी कर्म जो हमने इस जन्म में किए हैं और जो पिछले कई जन्मों से इकट्ठे होते आए हैं, नष्ट हो जाते हैं। हमें इस जन्म में और कर्म इकट्ठे नहीं करने चाहिए। फिर से पाप मत करना। लेकिन अगर हम दूसरों का गला काटते रहेंगे या स्वाद के लिए जानवरों को मारते रहेंगे या शिकार के लिए उनकी हत्या करते रहेंगे, जो और भी अधिक नीच कर्म है, तो इन पापों का भुगतान करने के लिए हमें जरूर संसार में वापस आना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में पाप हमारे मालिक बन जाते हैं और हम उनके गुलाम। फलस्वरूप हमें एक शरीर से दूसरे शरीर में जाना पड़ता है और हम जन्म और मृत्यु के चक्कर में फंस जाते हैं, जो इससे भी भारी विपत्ति है। शब्द के साथ जुड़ने पर जब आत्मा पर से सारे गिलाफ उतर जाते हैं और आत्मा मन के चंगुल से आजाद हो जाती है, तभी वह पूर्ण होती है। पूर्ण होना और अपने आप को पहचानना एक ही बात है, क्योंकि हमारा वास्तविक स्वरूप आत्मा है। जब तक आत्मा मन के अधीन है, तब तक हम अपने वास्तविक स्वरूप को नहीं पहचान सकते। आदर्श होना, पवित्र होना या पूर्ण होना सबका एक ही मतलब है। क्राइस्ट कहते हैं, अगर तुम अब पाप नहीं कर रहे हो तो तुम्हारे कदम पूर्णता की ओर बढ़ रहे हैं।
तुम्हें किसी भी हालत में संतमत के चार नियमों के साथ समझौता नहीं करना चाहिए। इन नियमों के आधार पर तुम अपनी रूहानी पूंजी जमा करते हो। हर खेल के अपने नियम होते हैं। इसलिए अगर तुम अंतर्मुखी साधना में सफलता प्राप्त करना चाहते हो तो तुम्हें इसके नियमों का दृढ़ता से पालन करना होगा। तुम्हारी साधना की नींव बहुत पक्की होनी चाहिए और यह नींव उन नियमों का पालन करने से पक्की होगी जो दीक्षा के समय बताए जाते हैं। हम रोज अपने घर की सफ़ाई करते हैं और अगर सफ़ाई के बाद खिड़कियाँ दरवाजे बंद ना करें तो घर में और धूल इकट्ठी हो जाएगी। हमें बार बार घर की सफ़ाई करनी पड़ेगी। इसलिए घर की सफ़ाई करने के बाद हम सभी खिड़कियाँ दरवाजे बंद कर लेते हैं ताकि और धूल घर के अंदर ना आ सके और हमारा घर साफ़ सुथरा रहे। इसलिए क्राइस्ट कहते हैं, शब्द के साथ जुड़ जाने पर तुम पवित्र हो जाओगे, लेकिन फिर से इंद्रियों के मोह में फंसकर अपवित्र मत हो जाना। संतमत के नियमों पर दृढ़ रहना, नहीं तो ऐसा ना हो कि इससे भी भारी विपत्ति तुझ पर आ पड़े। जैसा कि पहले बताया जा चुका है, भारी विपत्ति का अर्थ है जन्म मरण के चक्र में फंसकर बार बार जन्मते और मरते रहना। यहूदी लोग जीसस से नाराज़ थे और उनकी हत्या करना चाहते थे। उनकी नाराज़गी का कारण केवल यह नहीं था कि उन्होंने विश्राम के दिन बीमार व्यक्ति को ठीक किया था, बल्कि वे इसलिए भी नाराज़ थे कि परमात्मा को अपना पिता कहकर उन्होंने अपने आप को परमात्मा के तुल्य बताया था। लेकिन जीसस ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, पुत्र अपने आप कुछ नहीं कर सकता। वह केवल वही करता है जो परमपिता को करते हुए देखता है, क्योंकि जो काम परमपिता करता है उन्हें पुत्र भी उसी रीति से करता है। जीसस कहते हैं, मैं अपने आप कुछ नहीं करता, मैं अपने नाम या यश के लिए कुछ नहीं करता। मैं ना कुछ करता हूँ और ना कुछ जानता हूँ। मैं तो केवल वही करता हूँ जो मेरे पिता मुझसे करवाना चाहते हैं। परमपिता पुत्र से प्रेम करता है और जो जो काम वह स्वयं करता है वह सब अपने पुत्र को दिखाता है। वह इनसे भी बड़े काम उसे दिखाएगा ताकि तुम आश्चर्य करो।
जीसस कहते हैं, मेरे पिता मुझसे प्यार करते हैं क्योंकि मैं उनका हुक्म मानता हूँ और इसी कारण मैं उनका प्यारा पुत्र हूँ। मैं सिर्फ वही करता हूँ जो वे चाहते हैं कि मैं करूँ, जो उन्हें अच्छा लगता है। मैं हमेशा उनके हुक्म में रहता हूँ। जैसे पिता अपने प्रिय पुत्र को हर वो चीज देता है जो वो माँगता है, उसी तरह वे मुझे हर चीज देते हैं। जो कुछ मैं करता हूँ और जिस पर तुम्हें हैरानी होती है, वह कार्य असल में वे स्वयं करते हैं। जैसे परमपिता मृतकों को उठाता और जिलाता है, वैसे ही पुत्र भी जिन्हें चाहता है उन्हें जिलाता है। मृतकों का मतलब वे लोग हैं जो परमपिता को बिल्कुल भूल गए हैं, जो केवल संसार के पदार्थों के लिए जी रहे हैं और जिन्हें कभी सपने में भी संसार के रचयिता का ध्यान नहीं आता। वे सभी मरे हुए हैं। हालाँकि वे सांस ले रहे हैं, फिर भी वे मृतक समान हैं। जब तक हमारा ध्यान आँखों के केंद्र से नीचे इंद्रियों के स्तर पर रहता है, तब तक हम सब मृतक हैं, मरे हुए हैं। लेकिन क्राइस्ट कहते हैं, परमपिता मृतकों को भी प्यार और श्रद्धा से परिपूर्ण करके जीवित कर सकता है, और वही शक्ति मेरे पिता ने मुझे दी है। तुम्हें मृत से जीवित करने के लिए मेरे पिता तुम्हारे स्तर पर नहीं आएँगे। यह कार्य उन्होंने मुझे सौंपा है। यहां यह समझना जरूरी है कि बहरे, अंधे, लंगड़े और मरे हुए का असली मतलब क्या है। हालाँकि ये बिल्कुल सच है कि ये सारी शारीरिक कमियाँ चमत्कारी ढंग से दूर कर दी गई थीं, यहाँ तक कि क्राइस्ट तथा अन्य गुरुओं ने जब उचित समझा मृतकों को जिंदा भी कर दिया था, लेकिन ये असली करामातें नहीं थीं। वास्तव में जब तक हमारी आत्मा मन और इंद्रियों की कैद से मुक्त नहीं होती, तब तक हम रूहानी तौर पर बहरे, अंधे, लंगड़े, यहाँ तक कि मृत हैं। केवल गुरु हमें शब्द से जोड़कर अमर जीवन प्रदान करते हैं। शब्द मार्ग का भेद देकर गुरु हमें शब्द को, दिव्य संगीत को, शब्द धुन को सुनने के योग्य बनाते हैं। वे ही हमें निरत देखने की शक्ति प्रदान करते हैं, जिससे हम अपने अंतर में उस दिव्य प्रकाश को देख सकते हैं। अगर जीसस और अन्य गुरुओं ने केवल शारीरिक बीमारियों का इलाज किया होता, तो वे किसी महान चिकित्सक से अधिक और कुछ ना होते।
क्योंकि पाँच तत्वों से बने इस नाशवान भौतिक शरीर को निर्धारित समय पर उन तत्वों में ही, यानी पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश में ही मिल जाना है। भौतिक शरीर सदा रहने के लिए नहीं बना है, लेकिन आत्मा तो अमर है, और जब तक यह वापस जाकर अपने स्रोत परम पिता में नहीं मिल जाती, इसे परम आनंद की अनुभूति नहीं हो सकती। गुरु हमें परम पिता का साक्षात दर्शन करवा देते हैं और इसी में उनकी महानता है। परम पिता किसी का निर्णय नहीं करता। निर्णय करने का सब काम उसने पुत्र को सौंप दिया है, ताकि सब लोग जैसे परम पिता का आदर करते हैं, वैसे ही पुत्र का भी आदर करें। जो पुत्र का आदर नहीं करता, वह परम पिता का, जिसने उसे भेजा है, आदर नहीं करता। तुम्हें अपने योग्य बनाने के लिए परमपिता स्वयं तुम्हारे स्तर पर कभी नहीं आएगा। जब तक तुम पवित्र होकर उसके योग्य नहीं हो जाते, जब तक तुम अपने कर्मों के बोझ से मुक्त होकर नेक पाक नहीं हो जाते, तुम कभी उसके पास वापस नहीं जा सकते। तुम परमपिता में समाने के योग्य हो गए हो या नहीं, यह निर्णय उसने मुझ पर छोड़ा है और तुम्हें उसके योग्य बनाने की ज़िम्मेदारी सौंपकर मुझे संसार में भेजा है। इसलिए तुम्हें मेरी बात ध्यान से सुननी चाहिए। अगर तुम्हें मुझमें विश्वास नहीं है तो तुम्हें परमपिता में भी विश्वास नहीं है। मेरा आदर करके तुम परमपिता का आदर करते हो, जिसने मुझे भेजा है। मेरी शिक्षा का पालन करके तुम परमपिता की शिक्षा का पालन करते हो और उसकी इच्छा के अनुसार जीते हो। तब तुम पुत्र के निर्णय के योग्य होकर परमपिता के निर्णय के योग्य भी हो जाते हो, क्योंकि परमपिता और मैं एक हैं। इस तरह निर्मल और पूर्ण होकर ही तुम परमपिता से एक हो सकते हो। जो पुत्र का आदर नहीं करता, वह परमपिता का, जिसने उसे भेजा है, आदर नहीं करता। क्राइस्ट कहते हैं, अगर तुम मेरा आदर नहीं करते, मेरी शिक्षा पर ध्यान नहीं देते, मेरी शिक्षा पर नहीं चलते, तो तुम्हारे अंदर परम पिता के लिए कोई आदर या प्यार नहीं है। अगर तुम्हारे अंदर मेरे लिए प्यार है, तो परम पिता के लिए तुम्हारे अंदर स्वतः ही प्यार उत्पन्न हो जाएगा, क्योंकि मुझसे और उस शिक्षा से प्यार करके ही जो उसने तुमसे बांटने के लिए मुझे दी है, तुम परम पिता के प्यार के योग्य बन पाओगे।
निर्णय का अर्थ है परमपिता के निर्णय के योग्य होना, और परमपिता के निर्णय के योग्य होने का अर्थ है निर्मल होना, पूर्ण होना और उन सब कर्मों से छुटकारा पाना जो तुमने अब तक इकट्ठे किए हैं। क्योंकि मरते समय हर व्यक्ति का निर्णय उसके जीवन काल में किए गए कर्मों के आधार पर होता है। अगर तुम अपने कर्मों का हिसाब पूरा कर चुके हो और नेक पाक तथा पूर्ण हो गए हो तो तुम परमपिता के निर्णय के योग्य हो गए हो और परमपिता से एक होने के योग्य हो गए हो। और यह अवस्था तुम केवल मेरे माध्यम से ही प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि परमपिता ने निर्णय करने का काम मुझे सौंपा है। लेकिन फिर भी अगर किसी की मृत्यु के समय उसके कर्मों का बोझ बचा रह जाता है तो उसे किसी न किसी रूप में वापस इस दुनिया में आना पड़ता है। परमपिता ने मुझे यह विशेष अधिकार दिया है कि मैं तुम्हें उसके निर्णय के योग्य बनाऊँ। अंतिम निर्णय तो परमपिता ही करेगा, लेकिन कोई इसके लिए तैयार है या नहीं, ये पहले मुझे ही देखना होगा। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जो मेरा शब्द सुनता है और मुझे भेजने वाले पर विश्वास करता है, अनंत जीवन उसका है। उसे दंड की आज्ञा नहीं होगी। वह मृत्यु को पार कर जीवन में प्रवेश कर चुका है। अनंत जीवन किसको मिलेगा? कब्र में से कौन उठेगा? वे भाग्यशाली जीव जो अपने अंतर में शब्द धुन से जुड़ गए हैं और जिनके अंदर गुरु में विश्वास और उनके लिए प्यार पैदा हो गया है, कब्र में से निकलकर अनंत जीवन का आनंद उठाएँगे। जो मेरा शब्द सुनता है का अर्थ है जो मेरे माध्यम से, जीवित गुरु के माध्यम से शब्द को सुनता है, केवल वही अनंत जीवन पाता है, क्योंकि हमारे गुरु ही हमें वापस परम पिता के पास ले जा सकते हैं। उसे दंड की आज्ञा नहीं होगी। हम सब सजा भोग रहे हैं, और ये सजा क्या है? सृष्टिकर्ता से बिछुड़े रहना। इससे बड़ी सजा और क्या हो सकती है? इसलिए क्राइस्ट कहते हैं, अगर तुम अंतर में शब्द से जुड़े नहीं रहते तो तुम्हें यह सजा भोगनी ही होगी। वह मृत्यु को पार कर जीवन में प्रवेश कर चुका है।
जब तक हम शब्द मार्ग पर नहीं आते, हमारी स्थिति यह होती है कि अभी हम एक शरीर से निकलते ही हैं कि अपने कर्मों के आधार पर हमें एक दूसरा शरीर धारण करना पड़ता है। लेकिन जैसे ही गुरु की दया से हम इस मार्ग पर चलने लगते हैं, हम अमर जीवन की ओर अग्रसर होने लगते हैं। इसलिए मृत्यु को पार कर जीवन में प्रवेश कर चुका है का अर्थ है कि मौत का सामना तो हर इंसान को करना पड़ता है, लेकिन जिन्होंने इस मार्ग पर प्रगति कर ली है उन्हें फिर कभी नहीं मरना होगा, क्योंकि उनका फिर कभी जन्म ही नहीं होगा। इस जीवन का अंतिम समय आने पर केवल वे ही मृत्यु पर विजय पाकर अमर जीवन प्राप्त करेंगे। मैं तुमसे सच सच कहता हूं, वह समय आ रहा है और आ भी गया है जब मृत व्यक्ति परमात्मा के पुत्र का शब्द सुनेंगे और जो सुनेंगे वे जिएंगे। क्राइस्ट जिज्ञासुओं को समझा रहे हैं, तुम मेरे पास आए हो और मेरी बात सुन रहे हो। तुम अंदर शब्द से जुड़े हुए हो। तुम मेरी शिक्षा के अनुसार जी रहे हो और मुझ में विश्वास रखते हो। तुम्हारे लिए वह समय आ गया है जब मृत व्यक्ति परमात्मा के पुत्र का शब्द सुनेंगे। मृतक कौन है? जो परमपिता को याद नहीं करते, जो केवल इस दुनिया के लिए जी रहे हैं और इंद्रियों के भोगों के गुलाम हैं। परमपिता के लिए वे मर गए हैं और दुनिया के लिए वे जीवित हैं। इसलिए क्राइस्ट कहते हैं, समय आ गया है जब वे लोग जो परमात्मा को बिल्कुल भूल गए हैं मेरी बात सुनेंगे। उनके हृदय परम पिता के लिए प्यार और भक्ति से भर जाएंगे और वे परम पिता के लिए जी उठेंगे। वे कहते हैं, जो सुनेंगे वे जिएंगे। जो अपने अंदर परमात्मा की आवाज को सुन रहे हैं और जिनके हृदय मेरे माध्यम से परम पिता के लिए प्रेम और श्रद्धा से भर गए हैं, वे नहीं मरेंगे, वे जिएंगे। का मतलब है कि उन्हें इस जीवन के अंत में इस शरीर को छोड़ना तो पड़ेगा, लेकिन फिर मृत्यु का सामना करने के लिए दोबारा जन्म नहीं लेना पड़ेगा। वे सदा के लिए परमपिता में विलीन हो जाएंगे।
जैसे परमपिता स्वतः जीवित है, वैसे ही उसने पुत्र को भी ये अधिकार दिया है कि उसका जीना स्वतः जीना हो, और उसने उसे निर्णय करने का अधिकार भी दिया है, क्योंकि वह मनुष्य का पुत्र है। तुम्हें मेरे द्वारा ही शब्द से संपर्क क्यों बनाना चाहिए? क्योंकि परमपिता जीवनदाता है। वह शब्द है जो आदिकाल से कण कण में गूंज रहा है। उसने वही शब्द और अमर जीवन अपने पुत्र को दिया है, इसलिए उसका पुत्र भी शब्द है। गुरु के रूप में उसके पुत्र का असली स्वरूप शब्द है, इसलिए गुरु कभी नहीं मरते। वे जन्म और मरण से परे हैं। मेरे पिता ने मुझे यह सौभाग्य, यह विशेष अधिकार दिया है कि मैं जिसे चाहूँ अमर जीवन प्रदान कर दूँ। जब मैं लोगों को शब्द के साथ जोड़कर, दीक्षा देकर उन्हें शब्द के मार्ग पर चलना सिखाता हूँ और वे अपने अंतर में शब्द को सुनने लगते हैं तथा मेरी शिक्षा के अनुसार जीवन जीते हैं, तो उन्हें भी मेरी तरह अमर जीवन मिल जाता है। इस पर आश्चर्य मत करो, क्योंकि वह समय आ रहा है जब कब्र में पड़े हुए सब लोग उसका शब्द सुनेंगे और बाहर निकल आएँगे। जिन्होंने भलाई की है वे अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए फिर जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड पाने के लिए फिर जी उठेंगे। हमने इस देह को कब्र बना रखा है। क्राइस्ट इस शरीर को कब्र कहते हैं, क्योंकि केवल मरे हुए लोग कब्र में पड़े होते हैं। क्राइस्ट कहते हैं कि जिन लोगों का ध्यान हमेशा आँखों के केंद्र से नीचे रहता है और जो इंद्रियों के गुलाम हैं, वे सब मरे हुए लोग हैं। चाहे उनका शरीर जिंदा है और वे सांस ले रहे हैं, पर वास्तव में वे कब्र में हैं। वे कहते हैं, मैं इन लोगों के लिए आया हूँ। समय आ गया है कि अब वे कब्र में से बाहर निकलेंगे। मेरी सहायता से वे अपनी चेतना को समेटकर आँखों के केंद्र पर ले आएँगे और अपने अंतर में परमात्मा की आवाज को, उस शब्द को सुनेंगे। जिस क्षण वे आँखों के केंद्र पर आकर अंदर शब्द को सुनने में मग्न हो जाएँगे, वे मृत नहीं रहेंगे। ऐसी स्थिति में यह शरीर परमात्मा का जीता जागता मंदिर बन जाता है, क्योंकि तब उन्हें यह बोध हो जाता है कि परमात्मा उनके अंदर बसता है और वे उसके धाम वापस जा रहे हैं।
और जो लोग शब्द से, उस नाम से जो उनके अंदर है, जुड़ जाते हैं, वे मृत्यु के समय फिर से जी उठेंगे और अनंत जीवन पाएँगे। बाकी लोग अपने कर्मों का, अपने पापों का फल भोगते हुए जन्म और मृत्यु के चक्कर में घूमते रहेंगे। इसलिए वे कहते हैं, चिंता मत करो, जब तुम मेरी शिक्षा को जीवन में उतार लोगे, तब तुम अपने आप इस कब्र में से उठ जाओगे। तुम आँखों के केंद्र से नीचे नहीं रहोगे। मैं अपने आप कुछ नहीं कर सकता। मैं जैसा सुनता हूँ, वैसा निर्णय करता हूँ, और मेरा निर्णय सही होता है, क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं, परंतु अपने भेजने वाले की इच्छा पूरी करना चाहता हूँ। वे कहते हैं, मुझे ये अधिकार नहीं है कि मैं एक व्यक्ति को परमपिता के योग्य बनाऊँ और दूसरे व्यक्ति को परमपिता के योग्य बनाने से इनकार कर दूँ। मैं अपनी ओर से कुछ नहीं करता। जैसा सुनता हूँ, वैसा निर्णय करता हूँ। मेरे पिता मुझे जो करने को कहते हैं, मैं केवल वही करता हूँ, क्योंकि मेरी अपनी कोई इच्छा नहीं है। परम पिता की इच्छा ही अब मेरी इच्छा है। इसलिए केवल वे लोग जिनकी मदद वह मुझसे करवाना चाहता है, कब्र में से उठ सकेंगे, और जिनकी मदद वह मुझसे नहीं करवाना चाहता, वे मृत रहेंगे। यदि मैं स्वयं अपनी गवाही दूँ, तो मेरी गवाही सच्ची नहीं होगी। एक और है जो मेरी गवाही देता है, और मैं जानता हूँ कि मेरे विषय में जो गवाही वह देता है, वह सच्ची है। तुमने जॉन से पुछवाया और उन्होंने सत्य की गवाही दी। एक सच्चा गुरु ही दूसरे सच्चे गुरु को पहचान सकता है। जॉन द बैप्टिस्ट ने जीसस को बपतिस्मा दिया था, इसलिए वे इस बात के गवाह थे कि क्राइस्ट भी एक सच्चे गुरु हैं। मैं अपने विषय में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता, तो भी मैं ये बातें इसलिए कह रहा हूँ कि तुम्हारा उद्धार हो सके। लोगों ने उनसे प्रश्न किया, हम कैसे विश्वास कर लें कि आप जो कह रहे हैं वह सही है? हम कैसे विश्वास कर लें कि अगर हम आपकी शिक्षा का पालन करते हैं तो हम दंड भोगने से बच जाएँगे?
क्राइस्ट कहते हैं, मेरे पास ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसे मैं गवाह के रूप में पेश कर सकूँ। इसलिए तुम्हारा मेरी बात पर विश्वास ना करना स्वाभाविक है। जब तक दो या तीन गवाह किसी बयान की पुष्टि नहीं करते, तब तक कोई भी उस बयान पर विश्वास नहीं करता। अगर तुम शरीर रूपी कब्र से ऊपर उठकर अमर जीवन पाना चाहते हो तो तुम्हें मेरी बात पर विश्वास करके उसके अनुसार जीवन जीना होगा। और फिर मैं तुम्हारे सामने गवाह पेश क्यों करूँ? मैं ये क्यों साबित करने की कोशिश करूँ कि मैं जो कह रहा हूँ वो सही है? मैं अपने विषय में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता। मैं अपना यश फैलाने के लिए तुम्हें विश्वास दिलाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। मैं ये बातें इसलिए कह रहा हूँ कि तुम्हारा उद्धार हो सके। मुझे केवल तुम लोगों को जन्म मरण के चक्र से मुक्त कराने की चिंता है। केवल दया और सहानुभूति के कारण मैं तुम्हें इस बात के लिए प्रेरित कर रहा हूँ कि मुझमें विश्वास रखो और मेरी शिक्षा के अनुसार अपने जीवन को ढालो। नहीं तो तुम कभी भी जन्म और मरण के चक्र से निकल नहीं पाओगे। इसके बाद जीसस जॉन द बैप्टिस्ट के बारे में बात करते हैं। वह एक जलता और चमकता हुआ दीपक था और तुम्हें कुछ देर तक उसकी ज्योति में आनंद मनाना अच्छा लगा। जॉन द बैप्टिस्ट के जीवन का उद्देश्य पूरा हो चुका था और उनका सिर काट दिया गया था। इसलिए जीसस उनके बारे में वैसे ही बात करते हैं जैसे हर गुरु अपने गुरु के बारे में कहते हैं कि वे एक जलता और चमकता हुआ दीपक थे। वे कहते हैं, ये तुम्हारा सौभाग्य था कि तुम कुछ देर तक उनके साथ रहे और तुमने उनके संपर्क से पूरा पूरा लाभ उठाया और साथ ही बहुत आनंद भी पाया। हर मौसम का आरंभ और अंत होता है। कुछ देर तक का अर्थ है किसी विशेष समय के लिए, थोड़े समय के लिए। क्राइस्ट जोर देकर यह कह रहे हैं कि यदि तुम जॉन द बैप्टिस्ट के समकालीन होते, तभी तुम उनके प्रकाश का आनंद ले सकते थे। अब वे तुम्हारी कोई सहायता नहीं कर सकते। क्राइस्ट के ऐसा कहने का कारण यह है कि कुछ जिज्ञासु जिन्होंने जॉन द बैप्टिस्ट को कभी देखा नहीं था, अब भी उनकी मृत्यु के बाद भी उनसे मार्गदर्शन की आशा रखते थे।
क्राइस्ट उन लोगों के मन में यह बात अच्छी तरह बिठा देना चाहते हैं कि जॉन द बैप्टिस्ट बहुत महान थे, लेकिन साथ ही ये चेतावनी भी दे रहे हैं कि वे अब उनका मार्गदर्शन नहीं कर सकेंगे, क्योंकि उनका समय बीत चुका है। संत दुनिया में केवल अपने जीवन काल में लोगों का मार्गदर्शन कर सकते हैं, बाद में नहीं। इसमें कोई संदेह नहीं कि जॉन द बैप्टिस्ट एक महान संत थे, क्योंकि वे परमात्मा की ओर से आए थे और उन्होंने जीसस को दीक्षा यानी बपतिस्मा देकर अपना शिष्य बनाया था। दीक्षा के अनुसार साधना करके जीसस की पहुँच सीधे परमपिता तक हो गई थी और वे अपने गुरु की महानता को किसी भी तरह कम नहीं करना चाहते थे। संत केवल तब तक दीक्षा देते हैं जब तक वे देह में होते हैं, लेकिन देह त्यागने के बाद जिज्ञासुओं से उतनी ही दूर होते हैं जितनी दूर परमात्मा है, और दीक्षा पाए बिना जिज्ञासुओं का परमात्मा से सीधा संपर्क नहीं हो सकता। लेकिन जब गुरु किसी को दीक्षा दे देते हैं तो हमेशा उसके साथ रहते हैं, चाहे वे संसार से कूच क्यों ना कर गए हों। क्राइस्ट कहते हैं कि हमें हमेशा वक्त के गुरु की जरूरत होती है जो हमें सही राह दिखा सके। उनके बिना हम जन्म और मरण के चक्र से कभी नहीं निकल सकते। गुरु की यह विशेषता है कि वे परमात्मा के स्तर पर होने के साथ-साथ हमारे स्तर पर भी होते हैं। यही एकमात्र कारण है कि रूहानी प्रगति के लिए गुरु का होना अत्यंत आवश्यक है। अगर वे केवल परमात्मा के स्तर पर हों तो हम सीधे परमात्मा की ही भक्ति क्यों ना करें? वे कहते हैं कि जब तक जॉन द बैप्टिस्ट और मोजेस जिंदा थे तब तक ही वे हमें अज्ञानता के अंधकार से निकाल सकते थे, लेकिन अब वे अपना निर्धारित काम पूरा करके वापस जाकर परमात्मा में विलीन हो गए हैं। परंतु मेरे पास जो गवाही है वह जॉन की गवाही से बड़ी है, क्योंकि जो काम परमपिता ने मुझे पूरा करने को सौंपे हैं वही काम जो मैं करता हूँ, मेरे गवाह हैं कि परमपिता ने मुझे भेजा है।
मेरे गुरु के अलावा मेरे द्वारा किए गए वे कर्म मेरे गवाह हैं जिनके लिए परमपिता ने मुझे भेजा है। जो शिक्षा मेरे गुरु ने मुझे दी है, उसका प्रचार करके मैं उस मशाल को जलाए रखने की और उस प्रकाश को तुम्हें दिखाने की भी कोशिश कर रहा हूँ, जो तुम्हारे अपने अंदर है। जब तुम्हारा उद्धार हो जाएगा, तब मैं तुम्हें गवाह बना सकूँगा। और परमपिता ने, जिसने मुझे भेजा है, स्वयं मेरी गवाही दी है। तुमने न कभी उसका शब्द सुना है और न उसका रूप देखा है। मेरे केवल दो गवाह हैं। मेरा पहला गवाह जॉन द बैप्टिस्ट हैं, जो मुझे शब्द मार्ग पर लाए और जिन्होंने मुझे इस मशाल को जलाए रखने का और जिज्ञासुओं को प्रकाश दिखाने का आदेश दिया। मेरा दूसरा गवाह मेरे पिता हैं, क्योंकि उन्होंने मुझे भेजा है। तुम न तो जॉन द बैप्टिस्ट को जानते हो, क्योंकि वे अब जीवित नहीं हैं, और न ही तुम मेरे पिता को जानते हो, क्योंकि जब तक मैं तुमको उस मार्ग पर ना ले आऊँ, तुम उन तक नहीं पहुँच सकते। इसलिए इन गवाहों का हवाला देने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। उसका शब्द तुम्हारे मन में बसा नहीं है, क्योंकि जिसको उसने भेजा है, उसका तुम विश्वास नहीं करते। वे कहते हैं, तुम अपने अंदर परमात्मा के शब्द से जुड़े हुए नहीं हो। इसलिए अगर मैं परम पिता का हवाला दूँ भी तो तुम्हें कोई लाभ नहीं होगा। इसका कारण यह है कि केवल शब्द के माध्यम से तुम परमात्मा के पास जाकर मेरे कथन की सच्चाई को समझ सकते हो। फिर वे कहते हैं, लेकिन मैं एक और गवाह का हवाला देता हूँ। तुम धर्म ग्रंथों में खोजो, क्योंकि तुम समझते हो कि उनसे तुम्हें अनंत जीवन मिलता है, और वे धर्म ग्रंथ ही हैं जो मेरे बारे में गवाही देते हैं। हर धर्म में यह धारणा प्रचलित है कि धर्म ग्रंथों को पढ़ने से हमारी मुक्ति हो जाएगी। लेकिन जो धर्म ग्रंथों में लिखा है, उस पर अगर हम अमल नहीं करते तो हमारी मुक्ति कैसे होगी? इसलिए क्राइस्ट कहते हैं, निष्पक्ष भाव से अतीत के गुरुओं और संतों के द्वारा रचित धर्म ग्रंथों का अध्ययन करो। उनकी शिक्षा को गहराई से समझो तो तुम्हें पता चलेगा कि वे तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ बता रहे हैं। हर धर्म के ग्रंथ वही शिक्षा देते हैं जो सब संतों की शिक्षा है। यही कि अगर तुम परमात्मा को पाना चाहते हो तो तुम्हें किसी जीवित गुरु के पास जाना होगा। इस तरह धर्म ग्रंथ भी मेरी गवाही दे रहे हैं।
क्राइस्ट कहते हैं, लेकिन यह मत सोचो कि धर्म ग्रंथों को केवल पढ़ लेने से ही तुम्हें अमर जीवन मिल जाएगा। उनकी शिक्षा को तुम्हें अमल में लाना होगा। वे तुम्हें जीवित संत की खोज करने को कहते हैं। इसलिए तुम्हें किसी संत के पास जाकर उनके मार्गदर्शन में उनकी शिक्षा का पालन करना होगा। फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते। मैं मनुष्यों से आदर नहीं चाहता। मैं जानता हूँ कि तुम में परमात्मा का प्रेम नहीं है। मैं अपने पिता के नाम से आया हूँ और तुम मुझे स्वीकार नहीं करते। यदि कोई और व्यक्ति अपने ही नाम से आए तो तुम उसे स्वीकार कर लोगे। वे कहते हैं, ये दुनिया भी अजीब है। जो लोग हमारे पास अपनी बड़ाई के लिए आते हैं, उनको हम कितना प्यार और सम्मान देते हैं। राजाओं, शासकों और अमीर लोगों के सामने हम झुक जाते हैं। हम उनकी बातों पर ध्यान देते हैं और उनका सम्मान करते हैं। जिनके पास सत्ता है और जो अहंकार के कारण सम्मान चाहते हैं, उनका हम हुक्म मानते हैं, क्योंकि हम स्वार्थी हैं और उनसे लाभ उठाना चाहते हैं। लेकिन संत केवल हमारे लिए संसार में आते हैं और बदले में हमसे कुछ नहीं चाहते। उन्हें धन का लोभ नहीं है, न वे संसार पर शासन करना चाहते हैं और न ही किसी प्रकार की भेंट की आशा करते हैं। वे केवल हमारी रूहानी भलाई चाहते हैं और हमें जन्म तथा मृत्यु के चक्र से छुड़ाना चाहते हैं। लेकिन हम उनकी बातों की ओर तनिक भी ध्यान नहीं देते। इसके विपरीत हम उन्हें सूली पर चढ़ा देते हैं, हर तरह का दुख और कष्ट देते हैं। क्राइस्ट कहते हैं, मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता, मैं तुम्हारा भला चाहता हूँ। फिर भी तुम मेरी बातों की ओर कोई ध्यान नहीं देते। तुम चाहते हो कि तुम्हें यह विश्वास दिलाने के लिए कि मैं जो कह रहा हूँ वह सच है, मैं दो या तीन गवाह लेकर आऊँ। तुम तो एक दूसरे से आदर चाहते हो, और वह आदर जो केवल परमात्मा से मिलता है, तुम नहीं चाहते। तब तुम किस प्रकार विश्वास कर सकते हो? जब तुम दुनियादार लोगों की चापलूसी में मग्न रहते हो तो परमात्मा के बारे में सोच भी कैसे सकते हो?
जो सम्मान तुम एक दूसरे को देते हो वह झूठा और व्यर्थ है। असली सम्मान परमात्मा से मिलता है और वह हमें तब मिल सकता है जब हम उसके पुत्र का सम्मान करते हैं और उसकी आज्ञा में रहकर अपने असली घर परमपिता परमात्मा के धाम वापस जाने के मार्ग पर चलते हैं। यह ना समझो कि मैं परमपिता के सामने तुम पर दोष लगाऊँगा। तुम पर दोष लगाने वाले मोजिज ही हैं जिन पर तुमने आशा लगा रखी है। क्राइस्ट कहते हैं, तुम यह मत सोचो कि अगर तुम मेरी शिक्षा को नहीं अपनाओगे तो मैं परमपिता से तुम्हारी शिकायत करूँगा। मैं कभी भी तुम्हें दोष नहीं दूँगा। मोजिस तुम्हें दोष देंगे, जबकि तुम सोचते हो कि तुम उनके शिष्य हो। उनके जीवन काल में उन्हें परमपिता से जो निर्देश मिले थे, उनके अनुसार उन्होंने कुछ नियम, कुछ ईश्वरीय आदेश तुम्हारे सामने रखे थे ताकि तुम उनका पालन करो, लेकिन तुम उनका पालन नहीं करते। उन्होंने तुम्हें जीवित गुरु से मार्गदर्शन लेने की शिक्षा दी थी, इसलिए अगर तुम उनकी शिक्षा पर चलते तो तुम मेरे पास आते। इस तरह तुम खुद मोजिस की दृष्टि में दोषी ठहर रहे हो। काश तुम उनकी शिक्षा को समझ पाते। क्राइस्ट उन लोगों से कहते हैं कि अगर तुम्हें मोजिस और दूसरे उन गुरुओं में विश्वास होता जो परमात्मा में विलीन हो चुके हैं, तो तुम मुझ पर विश्वास करते और मेरी शिक्षा को मानते, क्योंकि सब गुरु यही कहते हैं कि हमें जीवित गुरु के पास जाना चाहिए। जीवित गुरु के बताए मार्ग पर चलकर ही हम परमपिता के पास वापस जा सकते हैं। यह सब धर्म ग्रंथों में, बाइबल में भी साफ-साफ लिखा है। फिर क्राइस्ट कहते हैं, यदि तुम मोजिस पर विश्वास करते तो मुझ पर भी विश्वास करते, क्योंकि मोजिस ने मेरे विषय में लिखा है। ऐसा नहीं है कि मोजिस ने कहीं भी क्राइस्ट के बारे में कुछ लिखा है। मेरे विषय में लिखा है का अर्थ है कि उन्होंने परमपिता के पास वापस जाने के लिए जीवित गुरु से मार्गदर्शन लेने की आवश्यकता के बारे में लिखा है। इसलिए वे कहते हैं कि तुम मोजिस की दृष्टि में दोषी हो, क्योंकि उन्होंने गुरु की आवश्यकता को बहुत स्पष्ट कर दिया है।
परंतु यदि तुम उनकी लिखी बातों पर विश्वास नहीं करते तो मेरी बातों पर कैसे विश्वास करोगे? वे कहते हैं, तुम मोजेस के वचनों को पढ़ते हो और उनमें विश्वास करने का दावा करते हो, लेकिन तुमको उनमें विश्वास नहीं है। अगर तुमको मोजेस में और जो उन्होंने लिखा है उसमें धर्म ग्रंथों में विश्वास होता तो तुम ज़रूर उनकी शिक्षा पर चलते। अगर हमें बाइबल में क्राइस्ट में विश्वास है तो हमें बाइबल की शिक्षा के अनुसार अपना जीवन जीना चाहिए। केवल बाइबल पढ़ लेने से हम क्राइस्ट के पास वापस नहीं जा पाएँगे। ना ही ये कह सकेंगे कि वे हमारे गुरु हैं। जब तक हम बाइबल में लिखे क्राइस्ट के वचनों का पालन नहीं करते, तब तक हम क्राइस्ट के शिष्य नहीं हैं, केवल अपने मन के शिष्य हैं। इसलिए वे कहते हैं, हर संत ने साफ़ शब्दों में लिखा है कि जीवित मार्गदर्शक का होना ज़रूरी है। अगर हम किसी संत के शिष्य बनना चाहते हैं तो हमें उनकी शिक्षा का पालन करना होगा। अपनी कोशिश से हम सृष्टिकर्ता, परमपिता परमात्मा के पास वापस नहीं जा सकते। हमें उस गुरु की खोज करनी होगी जो परमपिता की आज्ञा से संसार में आया है। प्रश्न और उत्तर। सक्रिय रूप से इंतज़ार करना।
प्रश्न, महाराज जी, हम जैसे जिज्ञासुओं को जो दीक्षा मिलने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, इस दौरान क्या करना चाहिए जिससे दीक्षा के बाद मन को एकाग्र करने में मदद मिले?
भाई, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम इकट्ठे बैठकर बातचीत करते हैं और फिर इस विज्ञान पर बहुत सी किताबें भी लिखी गई हैं। आपको चाहिए कि इन किताबों को पढ़ें और अपनी बुद्धि को संतुष्ट कर लें। फिर भी अगर कोई शंका हो तो बड़ी खुशी से सत्संगी भाइयों से पूछ सकते हैं या मुझे पत्र लिख सकते हैं। आप पहले यह निश्चय कर लें कि यह शिक्षा आपको आपके जीवन के लक्ष्य की ओर ले जा सकती है। प्रतीक्षा के दौरान आपको केवल यही करना है। बेहतर इंसान बनना।
प्रश्न, आप कहते हैं कि अगर कोई सत्संगी हर रोज अपना कर्तव्य निभाए, नियम पूर्वक अभ्यास करे, तो वह एक बेहतर इंसान, बेहतर ईसाई, बेहतर यहूदी, बेहतर मुसलमान बन जाता है। लेकिन क्या उसके लिए बाहरमुखी धर्मों का त्याग करना बेहतर नहीं होगा?
अच्छा ईसाई किसे कहते हैं?
जो क्राइस्ट की शिक्षा पर सच्चाई से अमल करता है, वो अच्छा ईसाई है। जब हम संतमत यानी संतों की शिक्षा को हृदय से ग्रहण कर लेते हैं तो क्या हम अच्छे ईसाई नहीं बन जाते? तब हम क्राइस्ट की शिक्षा का सही अर्थ समझते हैं। मनुष्य जन्म का उद्देश्य, क्राइस्ट के संसार में आने का उद्देश्य, आत्मा का सृष्टिकर्ता के पास वापस जाने के बारे में वो नियम जो उन्होंने हमें बताया था, सब कुछ समझ जाते हैं। जब हम सही नजरिए से उनकी शिक्षा को समझने की और सच्चे दिल तथा पूरी लगन के साथ उसका पालन करने की कोशिश करते हैं, तब क्या हम अच्छे ईसाई नहीं बन जाते? असल में कुछ कहना बहुत मुश्किल है। मैं नहीं जानता कि ईसाइयों के अनुसार एक अच्छे ईसाई की क्या परिभाषा है, क्योंकि ईसाई धर्म में सत्तर से अस्सी विभिन्न विचारधाराएँ हैं। उन सभी के अनुयायी अपने आप को ईसाई कहते हैं और फिर भी एक दूसरे की निंदा करते हैं। मेरे लिए तो सच्चा ईसाई वो है जो क्राइस्ट की शिक्षा का सही अर्थ समझकर उसका पालन करता है। वो किस जाति, वर्ग या मत का है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो स्वामी जी महाराज का बेहतर शिष्य बन जाता है, गुरु नानक साहब का बेहतर शिष्य बन जाता है, क्योंकि सभी संतों की शिक्षा एक ही रही है। हमारे साथ बांटने के लिए उन सबके पास एक ही रूहानी सत्य होता है। इसलिए यह स्वाभाविक है कि क्राइस्ट की शिक्षा पर चलने से आप बेहतर जिज्ञासु बन जाते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या लेबल लगाते हैं। आप बेहतर सिख बन गए हैं या बेहतर ईसाई या बेहतर मुसलमान या बेहतर हिंदू। आप बेहतर इंसान जरूर बन जाते हैं, क्योंकि आप शिक्षा को ईमानदारी से समझकर उस पर अमल करने लगते हैं। जब जीवित मार्गदर्शक या गुरु नहीं रहते तो लोग धर्म के बाहरी स्वरूप को पकड़े रहना चाहते हैं। वे उनके उपदेश को किसी संस्था में बंद करके रखना चाहते हैं और रूढ़ियों, कर्मकांड तथा धार्मिक रीतियों के अनुसार जीवन बिताने लगते हैं, क्योंकि उन बेचारों के पास और कोई सहारा भी नहीं होता। वे और कर भी क्या सकते हैं। और फिर पुजारी वर्ग बहुत चालाक होता है। ये लोग हमेशा लोगों की धार्मिक भावनाओं से फायदा उठाना चाहते हैं। किसी न किसी धार्मिक रीति का हवाला देकर वे हमें गुमराह कर देते हैं और हम इस विश्वास में जीने लगते हैं कि हम किसी संत की शिक्षा पर चल रहे हैं। असल में हम संतों की सच्ची शिक्षा से दूर, बहुत दूर चले जाते हैं।
संगठित धर्मों में ये लोग इतने शक्तिशाली हो जाते हैं कि उन्हें कोई सुझाव देना भी कठिन होता है। क्राइस्ट के साथ क्या हुआ? यही तो हुआ। वे यहूदियों को बताना चाहते थे कि जॉन द बैप्टिस्ट की असली शिक्षा क्या है, मोजेस की असली शिक्षा क्या है, लेकिन पादरी लोग इस बात को सहन नहीं कर सके। रोम वासियों ने यहूदियों के धार्मिक नेताओं को संतुष्ट करने के लिए क्राइस्ट को सूली पर चढ़ा दिया था और इसके लिए उन्हें पादरी वर्ग ने मजबूर किया था। बाइबल में यह साफ कहा गया है कि जीसस को पकड़कर ले जाने के लिए मुख्य पादरियों और फेरिसियों ने कुछ सिपाहियों और पदाधिकारियों का एक दल भेजा था। बाइबल में यह भी लिखा है कि वे मुख्य पादरी और पदाधिकारी ही थे जिन्होंने भीड़ को यह कहकर भड़काया, उसे सूली पर चढ़ाओ, उसे सूली पर चढ़ाओ। क्राइस्ट तो केवल लोगों को मोजेस की सच्ची शिक्षा समझाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन पादरियों और फेरिसियों ने इसे अपनी रोजी रोटी की राह में रुकावट समझा। क्राइस्ट ने यह कभी नहीं कहा कि वे ईसाई धर्म की या किसी नए धर्म की नींव रख रहे हैं। वे तो उन्हें वह सच्ची शिक्षा दे रहे थे जो कोई भी नबी या संत देता है। आज भी ऐसा ही हो रहा है। क्राइस्ट की शिक्षा को भुला दिया गया है, उसे तोड़ मरोड़ दिया गया है और पादरी वर्ग लोगों का शोषण कर रहा है। सभी धर्मों में यही होता है। हर धर्म का पुजारी वर्ग संतों महात्माओं की शिक्षा का प्रचार करने से ज्यादा अपनी जेबें भरने और अपने स्वार्थ की पूर्ति करने में लगा रहता है। सच्चे महात्मा और सच्चे जिज्ञासु संस्थाओं तक सीमित नहीं रहते। वे अपने आप को परंपराओं से बांधकर नहीं रखते। वे सब एक ही समुद्र की लहरें होते हैं। समुद्र की लहर कभी क्राइस्ट, कभी स्वामी जी, कभी गुरु नानक, कभी बुद्ध तथा कभी किसी और संत महात्मा के रूप में समुद्र से उठती रहती है। आलोचना और निर्णय करना।
प्रश्न, अगर हम किसी की पीठ पीछे निंदा करते हैं और उस पर टिप्पणी करते हैं तो क्या हम अपनी जमा हुई रूहानी पूंजी खो देते हैं?
बहन, इससे हम में एक प्रकार का अहंकार पैदा हो जाता है। जब हम किसी को बदनाम करते हैं, किसी की चुगली करते हैं, तो हम समझते हैं कि हम उस इंसान से कहीं बेहतर हैं। इससे हम अपने अहम को बढ़ावा देते हैं और ये अहम हमारे रास्ते में रुकावट बनकर खड़ा हो जाता है।
प्रश्न, महाराज जी, ऐसा क्यों है कि हमारे लिए लोगों की निंदा करना, उनके दोष निकालना और उनके मन को चोट पहुंचाना इतना आसान है और अपनी कमियों को स्वीकार करना इतना मुश्किल?
क्राइस्ट ने बाइबल में बहुत साफ कहा है कि हम अपनी आँख का शहतीर तो देखते नहीं, लेकिन दूसरे की आँख में कण देखने के लिए उत्सुक रहते हैं। हम अपने दोष कभी नहीं देखते, लेकिन दूसरों में दोष ढूँढने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। हम अपने अंदर झाँक कर कभी नहीं देखते, पर हमारी नजर दूसरों के व्यवहार पर हमेशा रहती है। हम कभी भी ये देखने की कोशिश नहीं करते कि हम क्या हैं, हम कैसा आचरण करते हैं, हमारी अपनी क्या मनोदशा है। हमारी दिलचस्पी तो केवल दूसरे लोगों की मनोदशा जानने में रहती है। हम ये चाहते हैं कि वे दोष रहित हों, लेकिन खुद दोष रहित होना नहीं चाहते। हमें अपनी नहीं, दूसरों की चिंता रहती है। या फिर हम उनसे इतना प्रेम करते हैं कि उनके अलावा और किसी ओर हम अपना ध्यान जाने ही नहीं देते। नफरत में भी हमारा ध्यान उन्हीं की ओर रहता है। हम अपने आप से प्रेम नहीं करते, इसलिए अपने अंदर झांकने की कभी कोशिश नहीं करते। हमें अपने आप से प्रेम होना चाहिए। हमें खुद अपने को परखना चाहिए। हमें अपने आप को नेक, पाक और पूर्ण बनाना चाहिए। अगर हम अपने को परखते रहेंगे तो दूसरों की परख करने के लिए हमारे पास समय नहीं होगा। हमारे अंदर बहुत कुछ है जिसके आधार पर हम अपनी परख कर सकते हैं और इस तरह हम अपने को बेहतर इंसान बना सकते हैं।